The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live TV. शाहरुख खान के प्रति फैंस की दीवानगी इस कदर है कि लाख विरोध के बावजूद भी पठान को उन लोगों ने बॉलीवुड के सबसे बड़ी फिल्म बनाकर दिखा दिया। इतनी बड़ी हिट यह फिल्म साबित हो गई। और जब अब शाहरुख खान की दूसरी फिल्म जवान आ रही है तो उस फिल्म को भी पहले से ही अभूतपूर्व प्यार देना शुरू कर दिया है और प्यार भी इस कदर मिला है कि पठान के ही रिकॉर्ड टूट गए हैं। शाहरुख खान ने एक ट्वीट किया कि जाइए टिकट बुक कीजिए, और 24 घंटे के भीतर लोगों ने इतने टिकट बुक किए, इतने टिकट बुक किए कि शाहरुख खान की फिल्म पठान का ही रिकॉर्ड टूट गया। सबसे पहले जरा आप अपने स्क्रीन पर शाहरुख खान का वो ट्वीट देखिए, और जब रिकॉर्ड तोड़ इसमें टिकट बुकिंग हुई तो शाहरुख का एक और ट्वीट दिखाएंगे जो फिल्म से ही जुड़ी हुई है, लेकिन अपने फैंस के लिए वो बहुत बड़ा मैसेज दे रहे हैं। पहले यह ट्वीट देखिए। शाहरुख खान ने अपने फिल्म का पोस्टर शेयर किया है और इसमें उन्होंने लिखा है, ready steady book, advance booking now open, book your ticket, Jawan releasing world wide on seventh September 2023 in Hindi, Tamil and Telugu. इन तीन भाषा में दुनिया भर में यह फिल्म रिलीज हो रही है। और ऐसे में शाहरुख के चाहने वालों ने शाहरुख के एक ट्वीट के बाद जो टिकट बुकिंग की है वो तो रिकॉर्ड ही बन गया है। अब रिकॉर्ड क्या बना है उसके लिए आप अपने स्क्रीन पर देखिए न्यूज 24 का ट्वीट, इसमें आंकड़े बताए गए हैं क्या हुआ है। जवान ने 24 घंटे में तोड़ा पठान का रिकॉर्ड। 24 घंटे में एक लाख पैंसठ हजार से ज्यादा टिकट एडवांस में बुक, 10 करोड़ से ज्यादा की कमाई एडवांस टिकटिंग के द्वारा हुई है। यानी कि अभी 7 तारीख बाकी है, टिकट बुकिंग का विंडो क्या खुला है, जो रफ्तार में टिकट बुक हुई है इससे साफ पता चलता है कि जवान फिल्म कैसी होने वाली है, कितनी बड़ी सुपरहिट हो जाएगी यह फिल्म, आप इससे ही सहज अंदाजा लगा सकते हैं। शाहरुख खान के चाहने वाले सिर्फ भारत में ही नहीं है, भारत के बाहर भी आप अरब कंट्रीज में देखेंगे उधर हैं, आप ऑस्ट्रेलिया जाएं, अमेरिका जाएं, हर जगह शाहरुख खान के चाहने वाले हैं और उनके फिल्में देखना पसंद करते हैं। ऐसे में भारत में शाहरुख खान के विरोध करने वालों की भी कोई कमी नहीं है। आपने देखे ही होंगे कि कैसे पठान फिल्म से पहले इतना बड़ा विवाद हो गया था उनके गाने को लेकर, भगवा रंग को लेकर भगवाधारियों ने जो बवाल काटना शुरू किया था वो बेहिसाब बवाल था।
इसके बावजूद भी शाहरुख खान ने बड़ी शालीनता से सबको जवाब दे दिया। पहले तो उन्होंने फिल्म फेस्टिवल के दौरान जो बातें कही कि हम और आप जैसे अच्छे लोग जिंदा हैं, वो बहुत ही बड़ी बात थी, क्योंकि यहाँ पर उनका कहना था नफरत फैलाने वाले, नेगेटिविटी फैलाने वाले इस समाज में बहुत हैं और सोशल मीडिया पर जब नेगेटिव नेगेटिविटी फैलाई जाती है तो उनका जो है प्रॉफिट, उनका बिजनेस बढ़ जाता है। ऐसे में शाहरुख खान ने इन लोगों को बहुत अच्छा संदेश दे दिया था। अब ऐसे में जरा सोचिए कि इस वक्त पठान के बाद जवान रिलीज हो रही है, वही भगवा गैंग इस वक्त शांत बैठा हुआ है, उन्हें मुद्दा मिल नहीं रहा है। हालांकि बीच में कुछ बदमाशियां की गई थी, शाहरुख खान के घर के बाहर कुछ हिंदू संगठन के लोग जमा होकर बवाल काटे थे, पुलिस बुलानी पड़ी थी, गाड़ियों में भरकर इन लोगों को वापस भेजा गया था। शाहरुख खान को घेरने के लिए जो उन्होंने मुद्दा निकाला था वो ये था कि ये क्यों गुटखे का प्रचार करते हैं या फिर क्यों वो जुएबाजी वाले ऐप का प्रचार करते हैं। खास करके सबसे बड़ा मुद्दा जुएबाजी से जुड़ा हुआ था, जो गेम्स से जुड़ा हुआ है। आप देखेंगे जितने सारे ऐप हैं, ड्रीम इलेवन है, एमपीएल है, ना जाने कितने सारे ऐप हैं, लेकिन उसमें क्या सिर्फ शाहरुख खान शामिल हैं या अलग-अलग बड़े-बड़े खिलाड़ी स्टार भी इसी तरीके का काम कर रहे हैं। फिर इन लोगों ने सिर्फ शाहरुख खान को क्यों टारगेट किया? तो इनका कहना हुआ ये बड़े स्टार हैं, इस वजह से इन्हें टारगेट कर दिया। लेकिन आपको टारगेट करना है तो सरकार को करना चाहिए ना। सरकार जब एक झटके में चाइनीज ऐप को बैन कर सकती है तो फिर 2.6 अरब डॉलर के इस बिजनेस को सरकार बंद करने में कांपती क्यों है? रोक लगा दे, ना कोई प्रचार करेगा, ना ही इतने बड़े बवाल करने की जरूरत होगी। खैर लौटते हैं फिल्म पर, क्योंकि मुद्दा लोगों ने ढूंढने की कोशिश की, इसमें सफल नहीं हो पाए। वो चाहते हैं कि पठान की तरह यहां भी बवाल करें, लेकिन उनका एक तबका यह भी सोच रहा होगा कि बवाल आप चाहे जितना भी कर लें, हिंदुस्तान में शाहरुख खान को चाहने वालों में सिर्फ मुसलमान नहीं, हर धर्म के लोग शाहरुख खान से उतनी मोहब्बत करते हैं। उनका दर्शक किसी जात धर्म से ऊपर उठकर है, वो ये नहीं सोचता कि वो शाहरुख खान है इस वजह से उनकी फिल्म नहीं देखेंगे। शाहरुख खान भगवा कपड़े को लेकर के गाने बना रहे हैं इस वजह से फिल्म नहीं देखेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। शाहरुख के चाहने वाले उनकी नीयत को देखते हैं, उनके प्रति अपनी दीवानगी वो खुद दिखाते हैं और शाहरुख खान जिस तरीके से लोगों से कनेक्ट हो रहे हैं वो काबिल तारीफ है। और इस बीच जो जवान फिल्म को लेकर मैसेज मिला है यह सबको आश्चर्य से भर देने वाला है। क्या दूसरी ऐसी फिल्म होगी जो बॉलीवुड में इतिहास दर्ज करने जा रही है और दोनों फिल्में शाहरुख खान की होंगी, पठान के बाद जवान। अब दोनों फिल्मों में बात यह है कि यह जवान शब्द ही आपको एक सैनिक की छवि को दर्शाता है। दूसरी तरफ जब पठान फिल्म आई तो पठान में भी शाहरुख खान एक सैनिक ही थे।
और दोनों मुद्दे को लोग भुनाने की कोशिश करने लगी कि अगर वो सैनिक है, जवान है तो नाम पठान क्यों? नाम में क्या रखा है? वो देश के लिए लड़ रहा है, आपको इससे ज्यादा गर्व की बात और क्या होनी चाहिए? तो बवाल करने वाले बवाल करते हैं। खैर, जब इतने बड़े संख्या में टिकट बुकिंग कर लिए गए तो शाहरुख खान का इंस्टाग्राम पर एक वीडियो क्लिप शेयर करते हुए एक मैसेज है जो इसी से जुड़ा हुआ है। जरा देखिए आप भी अपने स्क्रीन पर। इन्होंने लिखा है, ये तो शुरुआत है, the many faces of justice, ये तीर हैं अभी ढाल बाकी है, ये अंत है अभी काल बाकी है, ये पूछता है खुद से कुछ अभी जवाब बाकी है। There is a purpose behind every face, but this is just the beginning, wait for the S. इन्होंने कहा है ये तो अभी शुरुआत है, आगे आगे देखिए और क्या होता है, ये तो बस एक फेस जो है वो शुरुआत का चेहरा है। इन्होंने इस सक्सेस पर पहले से ही अपने बयान डालने शुरू कर दिए हैं। यानी कि शाहरुख खान इस वक्त आत्मविश्वास से भरे हुए हैं। उन्हें पता है कि उनके दर्शक उन्हें उनकी फिल्म को सुपरहिट तो बनाकर ही छोड़ेंगे और इसकी शुरुआत भी हो गई है। अगर 24 घंटे के भीतर पठान फिल्म का ही रिकॉर्ड टूट रहा है तो सोचिए कि 117 के टिकट बुक हुए थे और इस वक्त एक सौ पैंसठ के टिकट बुक हुए हैं। वो आंकड़े भी हम आपको दिखाते हैं। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर एनडीटीवी की रिपोर्ट हमारे पास है। इसमें बताया गया है कि कैसे रिकॉर्ड टूट गए हैं। एनडीटीवी ने हेडलाइन में लिखा, जवान की एडवांस बुकिंग ने तोड़ा पठान का ऑल टाइम रिकॉर्ड, 24 घंटे में बिके 10 करोड़ से ज्यादा के टिकट। अब आइए इसमें जो डेटा है वो डेटा दिखाते हैं। इसमें बताया गया है कि फिल्म जवान ने 24 घंटे के भीतर तीन नेशनल चेन पीवीआर, आईनॉक्स और सिनेपोलिस में लगभग एक सौ पैंसठ के टिकटें बेची हैं, जिसने पठान के 117 के टिकटों के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। अगर बुकिंग इसी स्पीड से जारी रही तो फिल्म पीआईसी में शुरुआती दिन साढ़े छह सौ के टिकट में सबसे अधिक टिकट बेचने के एस एस राजामौली की बाहुबली 2 के रिकॉर्ड को भी तोड़ सकती है। ये फिल्म जो है बेहद ही दिलचस्प मालूम पड़ रही है। शाहरुख खान के जितने भी स्वरूप इसमें देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो बिना बाल वाले शाहरुख खान हो या मास्क वाले शाहरुख खान हो, हर अंदाज इस वक्त दर्शकों के दिल को छू रहा है। इस संबंध में जो, जो डेटा आया वो सैकनिल्क का डेटा था। इसमें बताया गया है सैकनिल्क के अनुसार शाहरुख खान स्टारर जवान ने पहले 24 घंटे में किसी भी बॉलीवुड फिल्म की तुलना में अब तक की सबसे अधिक प्री सेल दर्ज की है। फिल्म की एडवांस बुकिंग ने पहले 24 घंटों में 305 के टिकटों की बिक्री के साथ 10 करोड़ रुपए का ग्रॉस कलेक्शन पार कर लिया है और जवान ने पठान का ही रिकॉर्ड तोड़ डाला है। तो इस वक्त देखिए जो शाहरुख खान से जलने वाले हैं, अब मुद्दा ढूंढ लीजिए शाहरुख खान का विरोध कैसे करेंगे, क्योंकि उनके चाहने वाले इस कदर हैं कि आपके विरोध का एक छींटा भी शाहरुख खान को प्रभावित नहीं कर पा रहा है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The live TV, सच सबसे आगे।